सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेसन्स कि आपने वीडियो को ढूंढ निकाला है और बिल्कुल सही और ऑथेंटिक वीडियो को क्लिक किया है। आप लोगों को बता दूं, मेरा नाम है मिथुन सिंह और आप इस वीडियो को देख रहे हो, यानी कि आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। अब आप बोलोगे कि तो वीडियो देखना बंद कर दूं? जी हाँ, आप KVS की वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे आपको ये सिलेबस मिल जाएगा। अगर और समय आप चाहते हो कि आपका वेस्ट ना हो तो नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, क्लिक कीजिए और टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आप कोई काम करते हुए इस वीडियो को देखना चाहते हो, जैसे कि आप पौधे में पानी दे रहे हो या फिर आप वॉक करते हुए ईयरफोन के माध्यम से इस वीडियो को सुन रहे हो, तो इस वीडियो को सुन सकते हो। कोई कोई बर्तन साफ करते हुए भी इसे सुन सकता है या सुन सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज मैं बात करूंगा टीजीटी के जनरल पेपर में और सब्जेक्ट में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसके बारे में। अगर आपको आपके स्पेशल सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट की जो वीडियो है ना वो चाहिए होगी तो नीचे कमेंट करके आप बता दीजिएगा आपका सब्जेक्ट क्या है, तो उस पर एक स्पेशल वीडियो डेडिकेटेड वीडियो मैं बना दूंगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। The written test is of 180 marks, यानी कि 180 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर क्वेश्चन जो है एक मार्क्स का होगा। और नेगेटिव मार्किंग के बारे में नहीं बात की गई है, अगर नेगेटिव मार्किंग होती तो यहाँ पे मेंशन किया जाता, यानी कि आपको हर क्वेश्चन के लिए एक जो है मार्क्स दिया जाएगा, यानी कि एक मिनट में आपको एक क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। ये अगर मैं छोटी सी गणित लगाकर बताऊं, एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक मिनट का वक्त है जो कि मोर देन सफिशियंट होता है। आगे देख लेते हैं पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, यानी कि पार्ट ए पार्ट बी के अलावा एक्चुअली जो यहाँ लिखा हुआ है मैं पढ़ देता हूँ एकदम। पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थर्ड में इस सिलेबस को डिवाइड किया गया है। तो चलिए पार्ट वन में क्या पूछा जाएगा। पार्ट वन में पूछा जाएगा general awareness, current affairs दस मार्क्स का, रीजनिंग एबिलिटी आपसे पूछी जाएगी दस मार्क्स के, यानी कि दस और दस कितने हो गए बीस मार्क्स। रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस आपके यहाँ पे कवर हो जाएंगे। आगे देख लीजिए आपके अंदर जो है perspectives on education and leadership, इससे चालीस नंबर पूछे जाएंगे। अंडरस्टैंडिंग the learners, यानी कि लर्नर को समझने वाली बात, उसके लिए दस नंबर मिलेंगे आपको। Understanding teaching learning, teaching learning के लिए पंद्रह नंबर आपको मिलेंगे। क्रिएटिंग कंडक्टिंग लर्निंग एनवायरनमेंट, इसके लिए भी आपको जो है इसके अलावा और दो टॉपिक को पढ़ना होगा, school organisation and leadership, perspective in education, इन तीन टॉपिक को पढ़ोगे तो आपको पंद्रह नंबर मिल जाएंगे, यहाँ से फिफ्टीन नंबर। आगे बढ़ लेते हैं। और तीसरा जो है ना, जिस सब्जेक्ट की आप जो है, जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसके लिए आपको वन ट्वेंटी मार्क्स दिया जाएगा। सपोज कर लो कि कोई टीजीटी मैथ्स के लिए अप्लाई कर रहा है तो एक सौ बीस नंबर मैथ्स के ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हो सकता है कि कोई साइंस का हो, हो सकता है कि कोई एसएसटी का हो, कोई Hindi, English, on and so on, तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और ये एक सौ बीस नंबर के जो भी क्वेश्चन आएंगे डिटेल्स में, वो मैं आपको, आप नीचे कमेंट करके बता देना जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा होगी। जी हाँ, डेमोक्रेसी में मैं बिलीव करता हूँ, उसकी वीडियो सबसे पहले आएगी। नीचे कमेंट करके आप TGT, maths, science and so on, Sanskrit, Hindi कुछ भी हो, आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। फिलहाल देख लीजिए अब बात कर लेते हैं डिटेल्स में, पार्ट ए में क्या-क्या पूछा जाएगा। जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग पूछी जाएगी 20 नंबर के लिए, जिसमें जनरल अवेयरनेस के साथ साथ करंट अफेयर्स भी 10 नंबर का पूछा जाएगा। रीजनिंग एबिलिटी आपसे 10 नंबर की पूछी जाएगी। आगे देख लीजिए, अंडरस्टैंडिंग द लर्नर्स, इसके लिए 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपका देख लो कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ है, जिसमें कि maturation and development, principle and debates of development, development task and challenges के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा। डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट में आपको physical, cognitive, socio emotional, moral, ये सब चीज़ें पढ़नी है। अंडरस्टैंडिंग एडोलेसेंस में आपको नीड्स, चैलेंजेस और इम्प्लीकेशन कैसे आप करोगे और इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट क्या होना चाहिए इसमें, उसके बारे में आपको पढ़ लेना है। Role of primary and secondary socialisation agency के बारे में पढ़ना है। आगे देख लीजिए, अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग, 15 क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे कि रोल ऑफ टीचर क्या है, रोल ऑफ लर्नर क्या है यहाँ पे, जिसमें आपको बिहेवियरिज्म, कॉग्निटिज्म और कंस्ट्रक्टिज्म के बारे में पढ़ना होगा। चॉइस ऑफ टीचिंग मेथड हो, क्लासरूम एनवायरनमेंट हो, understanding of discipline and power हो, या फिर नेचर ऑफ टीचर स्टूडेंट के बारे में जो रिलेशन होते हैं, ये यहाँ पे 6 पॉइंट है, ये यहाँ से आप देख लो। फैक्टर अफेक्टिंग लर्निंग यानी कि फैक्टर जो कि लर्निंग को इफेक्ट करते हैं, डिज़ाइन द क्लासरूम, इंस्ट्रक्शन या हो, या फिर प्लानिंग स्टूडेंट एक्टिविटीज़ हो, creating learning space in school हो, ये चीज़ें आपको यहाँ से पूछी जाएगी। Concept of syllabus and curriculum पूछा जाएगा। इसके अलावा और भी है आपका जो ईयर प्लान हो, यूनिट प्लान हो, लेसन प्लान हो, इसके बारे में आपसे पूछा जाएगा। आईसीटी यानी कि कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, याद रखिएगा इस बात का। आगे देख लीजिए, आपसे जो है जो भी इन्वायरमेंट के बारे में है 6 क्वेश्चन पूछा जाएगा। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, इतना पढ़ना मुसीबत वाली बात होगी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस बात का खास ख्याल रखना है। इसके अलावा जो 120 है, आप नीचे जो है, जैसे देखिए यहाँ पे आपको सिलेबस जो है दिख रहा होगा, हर किसी सब्जेक्ट के लिए जो है अलग-अलग सिलेबस है, एनसीईआरटी, हिंदी वगैरह वगैरह के लिए। तो यहाँ से आप चीज़ों को देख पाओगे। बाय the way, अगर आपका सब जो मैंने बताया ना सब्जेक्ट कौन सा है, वो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, तो उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी। वन मोर थिंग, फाइनली अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हो तो एक और इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचानी है जो कि आप सुन लीजिए। अगर आपको करंट अफेयर्स, जीके की, इसके अलावा रीजनिंग की और भी नोट्स, मेरे हैंड रिटन नोट्स अगर आपको चाहिए होंगे तो यहाँ से देख लीजिए, मेरी ईमेल आईडी आपको दिख रही होगी, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। If you on Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. याद रखिएगा 150 में, जी हाँ, बहुत ही कम प्राइस रखी गई है, 150 में आपको जीके और करंट अफेयर्स के अलावा रीजनिंग के और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के नोट्स मिल जाएंगे। वन मोर थिंग, ये सारे जो जीके और करंट अफेयर्स, ये सारी चीज़ें आपको इंग्लिश मीडियम में मिलेगी, हिंदी मीडियम में not available. इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जिनको कांटेक्ट करना होगा, you can contact me on email, on Instagram. तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। जाते जाते आप सभी को शुभकामनाएं, मन लगाकर पढ़िए और खूब आगे बढ़िए। Thank you so much.